हेलो गाईज आज की वीडियो आप लोगों के लिए बहुत यह अच्छी होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में आप लोगों के लिए दो बहुत ही बढ़ी बीड लेके आया हूँ जिसमें से हमारी फर्स्ट बीड है पाकिस्तानी मस्टिफ और हमारी जो second breed है वो है boxer जिया guys दोनों इब्रीड बहुत ही बढ़िया है तो अगर आप लोग इनके बारे में पूरी information ले रहे चाहते हैं तो वीडियो के साथ end तक बने रहना आगे माँ आप लोगों को इनके बारे में पूरी detail दूँगा कि क्या इनकी location है और क्या इनकी pricing होने वाली है तो ज़्यादा time waste ना करते हुए चलिए वीडियो को शुरू करते हैं So hi guys, कियाल चाल स्वागता आप लोगों का मेरी एक और न्यूव वीडियो में मेरा नाम है मंजीत और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel My Smart World तो पहले हम बात करते हैं इस पाकिस्तानी बुली के बारे में दोस्तों quality आप लोगों देख सकते हैं काफी अच्छी quality है और ये color आप लोगों को बहुत ही rare देखने को मिलता है इस breed में क्योंकि mostly आप लोगों ने देखा होगा पाकिस्तानी बुली जो होते हैं वो white color में आते हैं बट brindle color आप लोगों को बहुत ही कम देखने को मिलेगा तो गाइस ये जो मस्टिफ है ये एक mail है और काफी affordable price में है आप लोगों को अच्छे से पता है कि पाकिस्तानी बुली बहुत ही बढ़िया guard dogs होते हैं आप लोग अगर कहीं outer area में रहते हैं या आप लोगों को farm house के लिए कोई guard dogs चाहिए तो पाकिस्तानी मस्टिफ आप लोगों के लिए बहुत ही बढ़िया रहेगा क्योंकि इंडोक्स को बहुत ही अच्छे से पता होता है कि अपनी family और अपने घर को कैसे product करते हैं बागी दोस्तों इस बार में ये confirm नहीं कर पाया कि ये aggressive है या friendly है तो आप लोग इसे purchase करने से पहले एक बार owner से ये जरूर confirm कर ले न तो चलिए मैं आप लोगों को इसकी बाकिक information दे देता हूं इसकी age, price और location के बारे में बट उससे पहले अगर आप लोग मेरे चैनल पर first time visit कर रहे हैं तो चैनल को एक बार जुरूर subscribe कर ले और साथ में bell का आइकन को तबा कर पाए मेरी latest video की notification सबसे पहले तो अगर इसकी age के बारे में बात की जाए तो ये पागिस्तानी मस्टिफ 8 months का हो चुका है और इसकी जो location है वो है सिंगु बोर्डर हर्यादा से तो अगर आप लोग इसे purchase करना चाते है तो आप लोगो को डारेक्ट ही जाना पड़ेगा क्योंकि delivery ज्यादा दूर तक नहीं हो पाएगी अगर आप लोग आसपास से है तो आसपास में delivery हो जाएगी तो चलिए बात करते हैं इसके price के बारे में ओनर ने जो इसके price की demand की है वो की है 12,000 रुपे तो according to quality आप लोगो को इसका price कैसा लगा अपने opinion एक बार मेरे साथ जुरूर शेर करना क्योंकि आपकी opinion मेरे लिए बहुत ही important होते है यह तो हुई इस पाकिस्तानी मश्टिफ के बारे में बात तो चलिए अब चलते हैं हमारे next dog की तरफ जो की है boxer पर boxer के बारे में बात करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूँ कि owner के पास यह लैब्राडोर भी है आप लोग देख सकते हैं बहुत ही अच्छी quality आ है और आप लोगों को यह सिर्फ 6000 में मिल रहा है तो अगर आप में से कोई भी इस लैब्राडोर को purchase करना चाहता है तो vaccinated है अगर आप में से कोई भी इस यह purchase करता है तो साथ में इसका vaccination card लेना बिल्कुल भी ना भूले Guys boxer dogs बहुत ही बढ़ी आप guard dogs की category में आते हैं और यह बहुत ही playful और energetic dogs होते हैं इन्हें सुबे शेम वो और physical exercise की बहुत जरूरत होती है boxer dogs अपनी family और owner के बहुत ही ज़्यादा loyal होते हैं यह अपना ज़्यादा तर टाइम उनके साथ ही बिताना पसंद करते हैं अगर हम लोग इस female की age के बारे में बात करें तो यह 13 months की हो चुकी है और यह सभी dogs एक ही owner के पास है तो location में आप लोगों को already बता चुका हूँ और यह dog fully vaccinated है और बहुत ही जल्दी यह boxer female हीट पे भी आने वाली है तो according to quality आप लोगों को इसका price कैसा लगा मुझे भी एक बार जरूर बताना तो दोस्तों अगर आप लोग भी अपने dog की ad मेरे चैनल पर दोलाना चाते है या उसे free में dog कराना चाते है तो अपने dog सी videos और उसकी बाकी की information मुझे whatsapp पर send कर सकते है मेरा whatsapp नमबर आप लोगों को description में मिल जाएगा तो ये थी हमारी आज की वीडियो thank you so much मेरी वीडियो लाफ तक देखने के लिए अगर वीडियो जरास ही पसंद आयो तो like और comments करना बिल्कूल भी न भूले तो जल्दी ही मिलते हैं हमारी एक और न्यू वीडियो में एक और न्यू डोग के साथ so तब तक keep watching my videos and bye bye